Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं chicken biryani बनाई हूँ, खाने में बहुत ही टेस्टी है और सच बताऊँ तो बनाना भी बहुत ही आसान है। वैसे तो chicken biryani बनाने का लॉन्ग प्रोसेस होता है, पर आज मैं इसे कुकर में बनाई हूँ बहुत ही आसान तरीके से। chicken biryani घर में सभी का फेवरेट होता है और इसे बनाने का कोई शॉर्ट मेथड मिल जाए तो फिर हर हॉलीडेज पे ये ज़रूर बनेगा। तो चलिए बिना देर किए हुए इजी तरीके से chicken biryani बनाना बताती हूँ। chicken biryani बनाने के लिए मैं यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम chicken ली हूँ, जिसे अच्छे से वॉश करने के बाद इसका सारा पानी निकाल ली हूँ। ध्यान रखना है कि chicken में पानी ना हो। और अब ये दही इस पर डाल दें। सबसे पहले chicken को मैरिनेट कर लेना है। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, तो उसे ज़रूर से चेक कर लें ताकि आपकी chicken biryani भी एकदम परफेक्ट बने। तो दही डालने के बाद अब सारे मसाले इसमें ऐड कर लें। हल्दी का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर और नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि मसालों की कोटिंग chicken पे अच्छे से हो जाए। मैं लेयर वाले chicken biryani की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इस पर ढेर सारी हरी धनिया की पत्ती डालें। यहाँ पर हरी धनिया की पत्ती डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो मिक्स करके इसे कवर कर दें, कम से कम आधे घंटे तक रेस्ट होने के लिए छोड़ दें। और अब चावल ले लें। ये देखिए लंबे दाने वाले चावल मैं ली हूँ। इसे अच्छे से दो तीन बार पानी से वॉश कर लें। चावल को धोने के बाद इसका सारा पानी निकाल दें और पाँच मिनट तक इसी तरह छोड़ दें। चावल को ज़्यादा देर पानी में हमें फुलाना नहीं है, बस पाँच मिनट के बाद इसे फ्राई करना है। तो एक पैन गर्म करें, इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी डालें। देसी घी में बनाएंगे तो बिरयानी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे मेल्ट होने दें और घी मेल्ट हो जाए तब इसमें जीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री, लौंग और दालचीनी डालें। कुछ सेकंड पकने दें। इसमें एक तेज़पत्ता भी डाल दें और इसे भी पका लें। और ये देखिए बड़ी इलायची और छोटी इलायची के मुंह को इस तरह से खोलकर तेल में डालें। इससे क्या होगा कि तेल के छींटे बाहर नहीं आएंगे। जीरा और सारे गरम मसाले पक जाएं तब इसमें प्याज को स्लाइसेज में काट कर डालें और इसे ट्रांसलूसेंट होने तक भूनें। और कुछ देर भुनने के बाद ये देखिए प्याज ट्रांसलूसेंट हो गया है, तो धोकर रखे हुए चावल डाल दें। लो मीडियम फ्लेम पे इसे कुछ देर भून लेना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन है, उसे दबाएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और कुछ देर भुनने के बाद ये देखिए चावल तैयार हो गया है, तो इस टाइम पे फ्लेम बंद कर दें। और अब बिरयानी को मैं कुकर में बनाने जा रही हूँ, तो उसमें तेल डालकर इसे थोड़ा गर्म कर लें। और तेल गर्म हो जाए तो इसमें जीरा, लाल मिर्च, काली मिर्च और तेज़पत्ता को डाल दें, कुछ सेकंड पकने दें। और जीरा पक जाए तो इसमें मैं लहसुन और अदरक को बारीक बारीक काट कर डाल रही हूँ। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। इस तरह डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा Biryani में। तो यहाँ पर इसे डालकर 10 से 20 सेकेंड तक भून लें। और इसके बाद इसमें चार प्याज के पतले पतले स्लाइसेस काट कर मैं रखी हूँ, इसे डाल रही हूँ। अगर आप अदरक लहसुन का पेस्ट डालना चाहते हैं तो प्याज के भुनने के बाद उसे डालें। तो यहाँ पर प्याज डालने के बाद मैं इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुछ कुछ देर पर चलाते हुए गोल्डन होने तक भून लूँगी। और कुछ देर तक भुनने के बाद प्याज तैयार हो गया है तो अब इसमें मैरिनेट करके रखा हुआ chicken डाल दें। आप इस प्रोसेस से एक बार chicken biryani ज़रूर बनाइए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जूसी बनता है। तो chicken के पीसेस डालने के बाद हाई फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनें। और अब इसमें Biryani मसाला डाल दें, मिक्स कर दें। फ्लेम को लो पे करके इसे ढक दें, दो तीन मिनट तक पकने दें। और इसके बाद लिड को हटाएँ और ये देखिए मसालों से तेल बाहर आ गया है। दही और सारे मसाले chicken के साथ अच्छे से पक गए हैं। तो अब इसमें एक अच्छा सा स्टर दें। तो इसे मिक्स करें और इसमें फ्राई करके रखे हुए चावल डाल दें और एक मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनें। चावल को हमने फुलाया नहीं था, इसलिए चावल के दाने बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो हल्के हाथों से चलाते हुए इसे भूनें। और chicken को चावल के साथ भुनने के बाद ये तैयार हो गया है तो अब इसमें पानी डालना है। तो मैं मेजरिंग कप से दो कप चावल ली हूँ, उसके लिए यहाँ पे तीन कप पानी डालूँगी। तो पहले ढाई कप पानी डालकर इसे एक बार मिक्स कर लेना है। इसके बाद इसमें बचा हुआ हाफ कप पानी डालें, मिक्स कर दें। फ्लेम को इस टाइम पे हाई पे रखें। और इसके बाद नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमने पहले chicken के मैरिनेशन में भी डाला है तो नमक थोड़ा ध्यान से डालें। और इसके बाद इसमें गरम मसाला का पाउडर डाल दें और नींबू का रस डाल दें। नींबू का रस डालने से क्या होता है कि चावल एकदम खिला खिला और अलग अलग रहता है, तो नींबू का रस इसमें ज़रूर डालें और इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर दें। और अब इसमें ढेर सारी हरी धनिया की पत्ती डाल दें, दो तीन हरी मिर्च को स्लिट करके डाल दें। इसके बाद इसे पैक कर दें। हाई फ्लेम पे एक विसिल आने के बाद फ्लेम बंद कर दें और इसका एयर अपने आप निकलने दें। और लिड हटाने के बाद ये देखिए, वाओ, Biryani बनकर तैयार है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ ये कितना परफेक्ट बना है। और अब गर्मा गर्म Biryani को प्लेट में निकाल कर मैं दिखाती हूँ। chicken के पीसेस भी एकदम परफेक्टली पके हैं और सारे चावल के दाने एकदम अलग-अलग हैं।
ये देखिए मैं बीच से निकाली हूँ और ये देखिए चावल के दाने एकदम अलग-अलग हैं और chicken के पीसेज भी ये देखिए बहुत ज़्यादा गला नहीं है, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। तो आप इस chicken की Biryani की आसान सी रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई करें और आपकी रेसिपी कैसी बनी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और ये देखिए मैं इसे प्लेट में हरी धनिया की chutney और सलाद के साथ निकाली हूँ। इसके साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।